दोस्तों, endosulfan pollution इन Kerala, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा मुद्दा है। ये मुद्दा Kerala में 1960s में शुरू हुआ था, जब कैश्यू प्लांटेशंस लगाई गई और उसके बाद से endosulfan को छिड़का गया। यहाँ पे आपको दो बच्चे नजर आ रहे हैं, इनकी फिजिकल डिफॉर्मिटी आप इस पर्टिकुलर फोटो में देख सकते हो और ये endosulfan pollution से ग्रस्त है। इस कंटेक्स्ट में रिसेंटली Supreme Court में सुनवाई हो रही है। जनवरी 2022 के लगभग Supreme Court ने जजमेंट दिया कि Kerala की राज्य सरकार को endosulfan victims को आइडेंटिफाई करना है और लगभग 500 करोड़ रुपए का उनको compensation देना है। और Kerala की सरकार ने बोला भाई हम देंगे, हम कुछ करेंगे, लेकिन एक्चुअली में ग्राउंड लेवल पे Kerala की सरकार की तरफ से कुछ हुआ नहीं है। और इसलिए यहाँ पे Supreme Court ने Kerala की सरकार को यहाँ पे डांट लगाई है कि endosulfan pesticide से जो victims ग्रस्त हैं, जिनको प्रॉब्लम हुई है, उनके लिए Kerala की राज्य सरकार वर्चुअली कुछ भी नहीं कर रही है। पांच साल हो चुके हैं, लगभग 2017 में पहला जजमेंट आया था Supreme Court का endosulfan विक्टिम से लेके। उसमें Supreme Court ने बोला था कि तीन महीने के अंदर जो भी endosulfan के विक्टिम है Kerala के अंदर, उनको पांच लाख रुपए का आप हर्जाना दो, compensation दो। लेकिन अब तक केवल आठ लोगों को compensation मिला है और ये आठ लोग भी वो हैं जो कि Kerala की राज्य सरकार को घसीट के लेके गए थे Supreme Court में। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का वहां पे आप कह लो मुद्दा उठा रहे थे, तो Kerala की सरकार ने डर के यहाँ पे पैसा बांट दिया। लगभग 3704 victims को यहाँ पे Kerala के अंदर आइडेंटिफाई किया गया है जो कि endosulfan pollution से ग्रस्त है और उसमें से केवल आठ लोगों को यहाँ पे compensation दिया गया है। इन 3704 victims में 102 लोग परमानेंट बेड रिडन है, मतलब वो बिस्तर पे पड़े हुए हैं, वो कुछ काम नहीं कर सकते। 326 मेंटली चैलेंज हो चुके हैं, 201 फिजिकली डिसेबल्ड हो चुके हैं, 119 लोगों को कैंसर है और 2966 बाकी रेजिडुअल कैटेगरी में आते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो अफेक्टेड है इस endosulfan pollution से। Kerala की राज्य सरकार ने जनवरी के लगभग में बोला कि नहीं भाई, हमने 200 करोड़ रुपया है एलोकेट किया है victims को बांटने के लिए, लेकिन केवल आठ victims को पांच लाख रुपए का compensation दिया गया है। सबसे पहले समझते हैं इस endosulfan pollution वाले मुद्दे को। देखिए, बात यह है कि Kerala में जब कैश्यू प्लांटेशंस को लगाया गया, इन कैश्यू प्लांटेशंस में endosulfan को एक पेस्टिसाइड की तरह इस्तेमाल किया जाता था। Endosulfan को एज अ पेस्टिसाइड डेवलप किया गया 1954 में और इसको पूरी दुनिया में 1980s में, 1990s में यूज किया गया। लेकिन डेवलप्ड कंट्रीज से पहले ही रिपोर्ट निकल के आने लगी थी कि it is highly toxic to human health, environment को नुकसान पहुंचाता है, ठीक है ना। यूजफुल और नेसेसरी इंसेक्ट को भी ये पर्टिकुलर पेस्टिसाइड मार देता है। इससे बहुत सारी बीमारियां एसोसिएटेड है, ना केवल ह्यूमंस में, जानवरों में भी। स्किन इरिटेशन की बात कर लो, नर्व टिश्यूज की बात कर लो, ओवरऑल आपके डेवलपमेंटल इश्यूज की बात कर लीजिए, कैंसर रिलेटेड प्रॉब्लम्स, ये सब कहीं ना कहीं endosulfan से हो रही थी। टी प्लांटेशन, पैडी और फ्रूट ऑर्चर्ड्स, तो आप समझ लीजिए कि you know राइस की खेती, चाय की खेती, आपकी फलों की खेती, इन सब में कहीं ना कहीं endosulfan छिड़का जाता था और इस endosulfan के छिड़कने के बाद खतरनाक सीरियस डिसऑर्डर्स देखे जाने लगे। 1980s, 1990s में ही ये डिसऑर्डर्स दिखने लगे थे। जो काव्स थे, जो बछड़े पैदा होते थे गाय भैंसियों के, उनके लिम्ब डिफॉर्म होते थे। Frog, fish, bees, fireflies, jackals, जहां जहां पे भी endosulfan छिड़का गया वहां वहां से ये बायोडाइवर्सिटी गायब ही हो गई। और ये देखा गया कि जो लोकल चिल्ड्रन थे, जो लोकल लोग थे, जो कि आप कह सकते हो 25 साल से कम की उम्र के थे, वो डिफॉर्म डिफॉर्मिटी उनके अंदर आने लगी। किसी का पैर डेवलप नहीं हो रहा, किसी का हाथ डेवलप नहीं हो रहा है, शरीर का ढांचा एकदम टेढ़ा हो रहा है, ओवरऑल दिमाग ठीक तरीके से काम नहीं कर रहा है, मंद बुद्धि बच्चा निकल रहा है, मतलब उसको समझ में नहीं आ रहा कि क्या हो रहा है, समझ ही नहीं पा रहा चीजों को। तो लोग यहाँ पे एकदम अचंभित हो गए कि यार खाना तो ठीक ठाक मिल रहा है, बच्चे का दिमाग क्यों नहीं डेवलप हो रहा है, माँ बाप में भी कोई फिजिकल डिफॉर्मिटी नहीं, तो बच्चे को यहाँ पे क्या हो रहा है। बाद में जब यहाँ पे प्रॉपर तरीके से जब थीसिस फीसिस हुई तो 1980s के एंड में और 1990s के शुरुआत में ये समझ में आया लोगों को कि यार इसके लिए रिस्पॉन्सिबल हो सकता है ये endosulfan पेस्टिसाइड। और इसके लिए प्रॉपर अगर आप देखो तो एक सर्वे कराई गई 2001 में centre for science and environment के द्वारा, जिसने प्रॉपर तरीके से ये बताया कि हाँ भाई ये सारी की सारी प्रॉब्लम पेस्टिसाइड से ही रिलेटेड है। और फिर यहाँ पे एक मूवमेंट शुरू हुआ कि endosulfan को बैन करो। और आपको बता दूं 1980s, लेट 1980s, अर्ली 1990s में ही प्रॉपर तरीके से पता चल गया था। देखिए शुरुआत में 1970s में, 80s में लोग थोड़ा कंफ्यूज रहे कि यार क्या हो रहा है, क्यों ये सब चीजें हो रही हैं, क्यों ये जानवर मर रहे हैं, क्यों भाई लोगों के अंदर प्रॉब्लम निकल के आ रही है, ठीक है ना। आप सोचिए उस समय का जो जमाना था 1980s का, 1990s का, लोग थोड़ा ज्यादा पढ़े लिखे नहीं थे। तो जब भी किसी को डिफॉर्मिटी हो जाती थी ना, तो सबको लगता था कि यार ये तो किसी शैतान का साया आ गया इस इंडिविजुअल के ऊपर, इस फैमिली के ऊपर, इस गांव के ऊपर शैतान का साया आ गया, यहाँ पे लोग डिफॉर्म्ड हो रहे हैं। इस प्रकार की बातें चलती थी, क्योंकि कोई साइंटिफिक थीसिस थी नहीं। 1990s में प्रॉपर तरीके से लोगों को पता चलने लगा कि हो सकता है पानी के अंदर कोई रेडियो एक्टिव एलिमेंट हो या कोई केमिकल एलिमेंट हो जो डिफॉर्मिटी लेके आ रहा हो। और 2001 में ये टेस्टिफाई हो गया कि ये सब कुछ endosulfan की वजह से हो रहा है। उसके बावजूद भी 2005 तक endosulfan को इस्तेमाल किया गया। फाइनली 2005 में Kerala की सरकार ने endosulfan को बैन किया, लेकिन आसपास के राज्यों में जैसे तमिलनाडु और आसपास के जो राज्य है वहां पे endosulfan का यूज होता रहा। 2011 में सेवेंथ मीटिंग हुई Stockholm convention on persistent organic pollutant की, और वहां पे endosulfan के मैन्युफैक्चर और यूज के ऊपर बैन लगा दिया गया। और इसको देखते हुए Supreme Court ने भी पूरी तरीके से इंडिया के अंदर endosulfan के यूज को, मैन्युफैक्चर को, डिस्ट्रीब्यूशन को इलीगल घोषित कर दिया। हम लोग बहुत लेट हो गए endosulfan के साइड इफेक्ट्स को पहचानने में।
और इसका भयंकर हर्जाना भरा है Kerala के लोगों में। देश के और जगह पे लोगों में भी endosulfan pollution से प्रॉब्लम्स ग्रस्त हैं, लेकिन Kerala में स्पेसिफिकली लोग काफी परेशान हुए, ठीक है ना। आप कह सकते हो Kerala में लोग जो पाद्रे विलेज और खासकर जो कासरगोड की डिस्ट्रिक्ट है, यहाँ पे बहुत हद तक endosulfan के पॉल्यूशन के चलते प्रॉब्लम हुई है। और आप कह सकते हो कि this is a violation of article 21 of the constitution. किस कंटेक्स्ट में? कि भाई ये जो endosulfan के victims हैं इनको Kerala की सरकार हर्जाना देगी, ऐसा 2017 में ही बोल दिया था Supreme Court ने, लेकिन Supreme Court के इन ऑर्डर्स को माना नहीं गया। Kerala की सरकार ने आइडेंटिफाई किया कि 3704 लोग ऐसे हैं जो कि endosulfan के victims हैं, इनको 5 लाख का हर्जाना देना था 2017 के जजमेंट के हिसाब से, लेकिन 8 लोगों को हर्जाना मिला। ये वो 8 लोग थे जो कि Supreme Court में Kerala की सरकार को घसीट रहे थे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट करके, तो इनको हर्जाना दे दिया, बाकियों को हर्जाना नहीं दिया। तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि जिसके पास मीन्स है कि वो सरकार को Supreme Court में घसीट सकता है, उसको आप हर्जाना दोगे, बाकियों को नहीं दोगे। इस कंटेक्स्ट में जो केस है ये फिर से पहुंचा है Supreme Court के पास, और Supreme Court ने ये बोला है कि हम राज्य की सरकार के इस रैशनल को नहीं समझ पा रहे हैं कि जब हमने बोल दिया है कि भाई आप हर्जाना दो, 5 साल बीत चुके हैं हर्जाना के, अभी जनवरी में भी Supreme Court की बेंच ने बोला कि 500 करोड़ रुपया दो यहाँ पे लगभग 5000 victims को, तो यहाँ पे हर्जाना रिलीज क्यों नहीं किया जा रहा है Kerala की सरकार के द्वारा? Kerala की सरकार ही बोल रही है भाई हमने 200 करोड़ रुपया एलोकेट किया है, लेकिन आपने पैसा ग्राउंड लेवल पे केवल 8 करोड़ लोगों को हुआ है। ये जो लोग हैं अगर इनको ये 5 लाख रुपए मिलता है तो कहीं ना कहीं इनको थोड़ा सपोर्ट तो मिलेगा। 5 लाख रुपए इनकी फिजिकल डिफॉर्मिटी को नहीं हटा सकता, ना इनके पुराना खोया हुआ समय वापस ला सकता है, बट ये वॉइसलेस फेसलेस जो गरीब लोग हैं इनको थोड़ी राहत तो मिल जाएगी। वो थोड़ी राहत देने में भी Kerala की सरकार यहाँ पे इतना समय क्यों लग रही है? तो हो सकता है आगे आने वाले समय में अगर Kerala की गवर्नमेंट Supreme Court द्वारा दिए गए डायरेक्शंस को नहीं मानता तो हो सकता है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का चार्ज यहाँ पे Kerala की सरकार के ऊपर लगाया जाए और कोई हैवी पेनल्टी यहाँ पे इंपोज की जाए। और इसी कंटेक्स्ट में Supreme Court ने Kerala की सरकार को स्पेसिफिक डायरेक्शंस दिए हैं। Supreme Court ने Kerala की सरकार को बोला कि भैया हमें कोअर्सिव आर्म ऑफ लॉ को डिप्लॉय करना पड़ेगा, मतलब कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का रास्ता हमें अपनाना पड़ेगा अगर तुमने हमारे दिए गए डायरेक्शंस को नहीं माना। मतलब सबसे पहले जो 2017 में हमने तुमको डायरेक्शन दिया था कि हर विक्टिम को 5 लाख compensation दो, पहले तो तुम वो दो। फिर प्रति महीने के बेसिस पे जो चीफ सेक्रेटरी है वो अलग-अलग जगहों पे मंथली मीटिंग्स को कंडक्ट करेगा और ये आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेगा कि क्या कोई ऐसा विक्टिम तो नहीं है endosulfan का जो कि छूट गया हो। क्योंकि मैं आपको बता दूं, endosulfan का जब बैन हुआ था Kerala में 2005 में, उसके बाद भी इलीगल तरीके से बहुत जगहों पे endosulfan को कुछ समय तक यूज किया गया है। फिर जो लोग endosulfan pollution से ग्रस्त हैं उनके लिए कुछ स्पेसिफिक मेडिकल फैसिलिटीज यहाँ पे बनाने की जरूरत है वेरियस Supreme Court के जजमेंट्स और ऑर्डर्स के बेसिस पे। प्लस ये जो 8 पेटिशनर्स हैं जिनको 5 लाख रुपया मिल चुका है, इनको डिले से 5 लाख रुपए देने के लिए 50,000 का जुर्माना। मतलब एक चीज तो तय है कि 2017 में जो 5 लाख के compensation देने की बात की गई थी, अब ये compensation 5 लाख नहीं होगा, थोड़ा बढ़ के ही मिलेगा बाकी लोगों को, क्योंकि सिर्फ आठ लाख, 8 लोगों को 5 लाख मिले थे, बाकी को मिले नहीं।
तो जिनको आठ को पांच लाख मिले उनको पचास हजार का compensation दिया जा रहा है लेट पेमेंट का, तो बाकी लोगों को तो अभी पांच लाख भी नहीं मिले, इनको थोड़ा ज्यादा ही पैसा देने की बात करेगा यहाँ पे Supreme Court. तो let's see Kerala की सरकार अब यहाँ पे compensation का अमाउंट रिलीज करती है नहीं करती है, कितना पैसा केंद्र की सरकार से मांगती है, this will be a thing to observe. तो ये यहाँ पे एक छोटी सी न्यूज थी। Endosulfan pollution के बारे में मैंने आपको बेसिक जानकारी दी, Supreme Court में रिसेंटली क्या हुआ उसके बारे में बेसिक जानकारी दी। जुडिशियल ज्यूरिस्प्रूडेंस, आप कह सकते हो एनवायरमेंटल ज्यूरिस्प्रूडेंस के रिस्पेक्ट में आप एग्जाम्पल समझ सकते हो यहाँ पे Supreme Court के एनवायरमेंट। जिस पेपर टू थ्री हेल्थ इश्यूज और एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन में न्यूज आपको काम आएगी। Thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर करके जाइएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ज्यादा से ज्यादा लोग साथ वीडियो को शेयर करिएगा, हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के और सुपर thanks का ऑप्शन दबा के हेल्प करें।